User Registration Form की में बन्दा है अते MySQL Database विच उप्योग करता की में रेजिस्टर होंदा है इस उत्य स्पोकन टुटोरियल विच तो हड़ा स्वागत है इस टुटोरियल नूँ शुरू करन तो पहला एक सला है कि तुसी पहला मेरे User Login Tutorial विखो मैं उस दा लिंक पोस्ट कीता है मैं तो हनु सला देंदा हां कि इस टुटोरियल नूँ देखन तो पहला ही इस तरह करो मेरा User Registration तो पहला User Login बढ़ान दा कारण ए है कि क्योंकि मैंनू Registration परकिरिया तो पहला User Login परकिरिया करने ज्यादा सरह लग दी है एक वार जदों तो हनू Login परकिरिया सही मिल जांदी है अते तो हनू Database विच फेल्ड्स मिल जांदी हैं तुसी अपनी Registration परकिरिया शुरू कर सकते हूं मैंनू एहे इस तरीके नाल करना ज्यादा सरह लग दा है तो हनू पता है तुसी अपने Database विच की Registrate कर रहे हूं शुरू आप दे तो और ते पहले पाग विच असी अपना Form पना मांगे अते अपनी Login सूचना दी हाजरी लई जाज करांगे मेरे मजूदा Tutorials विच्छों मैं अपना Login Session Folder इस्तेमाल कर रहा हां इत्थे एहे मेरा Login Session अते मेरे सारे Fields हन पर इत्थे मैं एक नमी फाइल बनावाँगा पहला कुछ Tags जोड़ू मैं इसनों Index.php दे नाल मेरे Login Session Folder दे अंदर बनावाँगा जो मुख पेज है जिसनों तुसी विख्या सी Login, Logout अते Member Page जेकर उपयो करता ने Login कीता होया है अते मैं इसनों Register.php दे रूप विच सेव करांगा मैं इक उपयो करता Registration Form बना रहा हां तांकि उपयो करता Login करंदे निश्चा तो पहला Register कर सके मैं मेरा Register.php बना लिया है अते अपने Index File भी खोलन जा रहा हां मैं Form ते हेठा एक Link बनावाँगा अते एहे उस Register पेज दा केवल एक Link होवेगा अते मैं इथे Register टाइप करांगा सो इते सानो Register नामख एक Link मिलदा है जो साथे पेज उत्ते जानदा है जित्थे साथे कोल होण कुछ भी नहीं है विशले टुटोरियल अनुसार जित्थे असनी Login कर सकते सी मैं Page तेकेवल एक Link रखांगा जिसनों तुसी अजया करन तो पहला Register कर सकते हो अपने Database विच Data Type करन तो पहला जेकर मैं एक नमा विंडो खोल दा हाँ मैं PHP My Admin ते जावाँगा अते ए है Database है जो इस्तेमाल होवेगा जिसनों PHP Login कहते हैं अते ए है मेरा Users Table है तुसी वेख सकते हो कि मैं Name नामक एक फाल्तू field जोड़या है अते मैं Date नामक एक होर field जोड़ांगा Table दे अंत विच जो Date कहाएगा अते एहे Date Format विच होवेगा ता एक इत्थे हैं एहे इत्थे हैं इस तो पहला कि तुसी उल्जन विच पवो की तरीक की होवेगी ए वर्तमान तरीक होवेगी जदों उप्योग करताने रिजिस्टर किता सी अते असी उत्थे जांदे हां अते उसनों सेव करते हां सो यूजर लॉगिन दे पिछले टिटोरियल विच्चों साड़े कोल केवल आईडी यूजर नेम अते पासवर्ड हैं उन मैं एक नाम जोड देता है जो एहे उप्योग करता दा नाम होवेगा अते असी तरीक जोड देती है तरीक जदों उँ रिजिस्टर होया सी इत्थे मेरे कोल रिजिस्टर पेज दा मेरा लिंक है इत्थे मेरा रिजिस्टर पेज है हुण मैं इस HTML कोड नू विस्थार बिच समझावांगा जो द्हानू दस्दा है कि इस पेज नुक्य में बनाओ दे हन अते सब तो पहला साड़े कोल एक फॉर्म होवेगा एहे एक आपने आ दो कॉलम्स हान सो एथे दो टीडी ब्लोक्स हान अते मन लो कि पहले विच तोहड़ा फूल नेम होवेगा मैं एहे तोहड़े उत्ते चाड़ता हां जल्दी करन लई मैं इस तरह करांगा एथे साड़े दूजे कॉलम्म बिच मैं आपना इनपूट टाइप टेक्स्ट रख मैं अपने असली पहिते वापस जान दा हां रिजिस्टर उत्ते क्लिक करूं तुसी बेख सकते हूं इथे एहे एक कॉलम है इसनू इथे वाग करूं इहे इनपुट बॉक्स वाली एक होर कॉलम है अते मैं इथे भी जामांगा अते पी अच्पी कोड़ दे अंदर मैं एक ह सो सानू एहे मिल गया है, इस समय साड़े कोल एह है, तेज करन ली मैं इसनू हेठा copy अथे paste करांगा, सो यह यकीनी बना लो कि तुस्सी टियार तों लेके end-tr तक चुनूँगे, मैं इसनू हेठा paste करांगा, अथे फिर कहांगा कि choose a username, अथे सपस्ट है कि इसनू username विच बदल करांगा, मैं इसनू दुबारा paste करांगा, अथे कहांगा कि choose a password, एहे text केवल उस परस्थेती विच सरख्यत करन ली है, जदों कोई साड़े उप्योग करता दे, मोड़े उप्ते देखता है, जा कोई screen capture करन वाला software इस computer विच कुस पैठी करन ली, इस्तेमाल हो रहा है, अथ अगला इते हिठा, मैं इसनू इते copy अते paste करांगा, repeat your password क्यान ली, दुबारा इते password, असी दुबारा password नहीं कह सकते, इसलिए मैं repeat password करांगा, असी इसनू पासवर्दी तुलना करन ली, इस्तेमाल करांगे, एक वार जदों ओ, एक सुरख्यत मापदे रूप विच, उस पर स्थिती विच जमा किते जानगे, जदों उपयोग करता, कोई गलती करेगा, सो सानू किसे होर field दी लोड नहीं है, एहे आखरी है, सानू जो चाईदा है, ओहो डेट है, पर मैं एहे तद करांगा, जदों मैं फार्म जमा करांगा, ता असी इस form नू बनाया है, चलो वापस जान दे हां, अते रिफ्रेश करते हां, तुसी बेख सकते हो, एहे कि में समानता नाल अर्रेंज किता है, इसलिए असी टेबल दा इस्तेमाल किता है, सानू एक सब्मेट बटन दी वी लोड है, साधे टेबल दे हिठा, मैं एक पेराग्राफ ब्रेक बनावांगा, अते मेरा इनपूट टाइप इत्थे सब्मेट होवेगा, मेरा नाम सब्मेट होवेगा, सानू मौझूदगी जांच करनी होवेगी, अते वैल्यू रिजिस्टर होवेगी, चलो रिफ्रेश करते हां, असी इत्थे हां, तुसी बेख सकते हो, पासवर्ड फिल्स खाली हो चुके हां, इत्थे साड़े कोल उपयोग करता नूँ अपनी वैल्यूस टाइप करन लेई, एक फुल नेम अते यूजर नेम भी है, ठीक है, इस दे बारे विच इन आही, मैं टुटोरियल नूँ इत्थे खतम करता हां, जेकर तुसी इस दी कदम पा कदम पालना कर रहे हो, यकीनी कर कि तुहनू अपना फॉर्म लिखती रूप वेच मिल गया है, अते जेकर तुसी चौदे हो, ता एक हो डेजाइन अपनाओ, मैं चौदा हां कि मेरे कोल इस नूँ करन दा होर समा हुंदा, अग्गे वदो, अते अपने इच्छाउन सार फॉर्म पनाओ, इस नाल ओई करो, जो तुहडा मान है, एनना लेबल्स नूँ बदलो, केवल एहे यकीनी कर लो, कि तुहानू तुहडे बॉक्सिस अते तुहडा रजिस्टर मिल गया है, अगले पाग विच असी ए जांचन लई गाल करांगे, कि उप्योग करता ने हार इक फिल्ड विच टाइप किता है, अ मैंनू विश्वास है कि लगबात उसीं सारे जो देख लेह हूँ, ने किसे मोक्य ते रजिस्टर कर लिया होने, अते अपना पासवर्ड दुबारा पार लिया होने, असी अपने पासवर्ड नूँ एनक्रिप्ट भी करांगे, अते इनना फॉर्म्स तों कोई भी नुक्सा तो हुन विदा लेंदा हाँ